AWANEESH TUTORIAL BRAND चैनल में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, अभी कल की ही न्यूज़ थी कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो है हाई कोर्ट ने आदेश दिया 2000 समथिंग 2234 बच्चों का कि एक अंक बढ़ाकर उनका जो है मामला निस्तारित किया जाए। वहीं आरक्षण मुद्दे पर लगभग साढ़े छः हज़ार भर्ती का जो घोटाला बताया जा रहा है, उसको लेकर लगातार बच्चे जो है लखनऊ के इको गार्डन पार्क में जो है इकट्ठा है धरने पर, उनकी कोई सुनवाई नहीं है। जैसा कि आप थंबनेल में देख भी रहे हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती अपडेट, आरक्षण मुद्दे पर भर्ती में विवाद, शासन की बर्बरता देखिए। चूँकि कल की डेट में चेतावनी भी ये लोग दिए थे कि विधानसभा का घेराव करेंगे, लेकिन उससे पहले पुलिस की बर्बरता देखिए, लाठियों डंडों से पीट पीट कर क्या दशा की है। चलिए आगे देखते हैं अपडेट क्या है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कोई भी अपडेट हो आप तक पहुंचती रहे। ये देखिए, विधानसभा का घेराव करने पहुंचे अभ्यर्थियों की पुलिस से झड़प। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती आरक्षण में घपले का आरोप। मीन्स जो उनहत्तर हजार भर्ती, ये आपको मालूम ही होगा कि 2018 में इसका टेट हुआ और 19 में इसकी परीक्षा हुई थी और ये 2019 की विज्ञप्ति का है। इसमें ज्वाइनिंग भी लोगों को मिल गई, लेकिन अभ्यर्थियों का कहना है कि इसमें ज़बरदस्त घोटाला हुआ है। आरक्षण मुद्दे को लेकर भी घोटाला बताया जाता है। चलिए इसको देखते हैं क्या है न्यूज़। आज के पेपर की न्यूज़ है कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आरक्षण प्रभावित अभ्यर्थियों ने अपने नियुक्त की मांग को लेकर बुधवार को विधानसभा के घेराव का प्रयास किया। इस दौरान इनकी पुलिस के साथ तीखी नोकझोंक हुई। पुलिस ने हल्का बल प्रयोग करते हुए उन्हें हिरासत में ले लिया और सभी को इको गार्डन पहुंचा दिया। मतलब जान लीजिए कि अगर आप कुछ करेंगे तो इको गार्डन एक अड्डा बना दिया गया है कि अगर कुछ करेंगे वहीं ले जाके आपको कुछ छोटी मोटी जेल है। जितने भी धरना वाले होते हैं सबको अगर आप शासन की ओर बढ़े तो आपको उठा के वहीं ले जाके बैठा देंगे, चारों ओर से घेरे रखेंगे।
अपनी मांगों को लेकर ये अभ्यर्थी काफ़ी दिनों से इको गार्डन में धरना दे रहे हैं। सरकार पर दबाव बनाने के लिए इन्होंने विधानमंडल के शीत सत्र के दूसरे दिन विधान भवन के घेराव की रणनीति बनाई। काफ़ी संख्या में पहले अभ्यर्थी चारबाग में एकत्र हुए, फिर विधान भवन की ओर कूच कर दिए। ये अभ्यर्थी जैसे ही बर्लिंगटन चौराहे पहुंचे, पुलिस ने बैरिकेडिंग लगाकर इन्हें रोक लिया। इस पर अभ्यर्थी सड़क पर बैठकर नारेबाजी करने लगे। उनकी पुलिस से काफ़ी देर तक नोकझोंक और खींचातान होती रही। कुछ देर तक समझाने के बाद पुलिस ने सभी को बलपूर्वक बस में लादकर इको गार्डन भेज दिया। इस खींचतान में कई प्रदर्शनकारियों को के चोटिल होने का आरोप लगाया गया है। आरोप है कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में उन्नीस हजार सीटों पर आरक्षण का घपला किया गया। प्रदर्शनकारियों <clears throat> की अगुवाई कर रहे विजय यादव ने कहा कि सीएम के निर्देश पर 5 जनवरी 2022 को अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की नियुक्ति के लिए लिस्ट जारी की थी, लेकिन उन्हें नियुक्ति नहीं दी गई। अब बताइए, अगर सीएम ने लिस्ट जारी करवाया तो इसका मतलब कुछ तो खामी थी। अगर ये 6800 लगभग 7000 पदों पर अगर ऐसी बात है तो अब तक आखिर में शासन ने फिर क्यों नहीं दबाव दिया विभाग के ऊपर? क्या बेसिक शिक्षा विभाग अपने आप मनमानी कर रहा है? ये तो सोचने की बात है। अगर बेसिक शिक्षा विभाग शासन प्रशासन से बाहर है तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन है तो शासन का ही दबाव। अगर शासन चाहे तो अगर लिस्ट जारी हुई तो आखिर नियुक्त क्यों नहीं मिली? ये थोड़ा सा अजूबा सा लगता है। फिलहाल भर्ती तो कोई आ नहीं रही है, ये पुरानी भर्ती है, ये इस सरकार की, अब यही सरकार पिछले में भी थी पाँच साल, ये उन पाँच सालों में की है। ये दूसरा शासन कर रहे हैं और कोई दूसरे शासन में कोई वैकेंसी आई ही नहीं है और ना आने की उम्मीद है। अब अगर कोई वैकेंसी देखने को मिलेगी तो लोकसभा चुनाव के बाद जब अगला विधानसभा चुनाव आएगा, कुछ लालीपाप फेंका जाएगा। तब तक लाठी डंडों से खींच खींच पिटाई हो रही है। ये है अभ्यर्थियों की दशा। अरे शासन प्रशासन को सोचना चाहिए, ये भी किसी के बच्चे हैं, इनके ऊपर भी तरस आनी चाहिए। जो है क्लियर करो भाई, आखिर में अगर ऐसा था तो क्यों अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की नियुक्ति के लिए लिस्ट जारी किया था, लिस्ट ही नहीं जारी करते। तो ये सारी बातें चल रही हैं। हालांकि अभ्यर्थियों ने हार नहीं माना है, अभी वो डटे हुए हैं और इसी में भलाई भी है। अगर कुछ पाना है तो कुछ खोना पड़ेगा, क्योंकि बीएड btc करने का और कोई मतलब नहीं है, औचित्य ही नहीं निकलता, क्योंकि अब वैकेंसी नहीं है। मेरी तरफ से नहीं, गवर्नमेंट की तरफ से शिक्षक और छात्र अनुपात हमेशा बराबर चल रहा है, इसलिए पद है ही नहीं है तो भर्ती कहाँ से करेंगे। ये पुरानी भर्ती में है तो इसलिए उसमें के जो पद बचे हैं उसमें इनका कल्याण हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। फिलहाल वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Okay, thank you.